हाय फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक और न्यू रेसिपी लेके। आज मैं बनाऊंगी फूल गोभी की एक रेसिपी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए जो बड़ा फूल गोभी था इसे मैं टुकड़ों में काट ली हूँ। तो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अब है इसे बॉईल करने की बारी, क्योंकि इस समय गोभी में बहुत सारा कीड़े मकोड़े भी पाया जाता है। तो इसे अगर हम लोग हाफ बॉयल कर लेंगे तो कीड़े मकोड़े भी मर जाएगा और ये खाने में भी अच्छा लगेगा, अच्छी तरह से बॉयल भी हो जाएगा। तो यहाँ पे पानी में एक चम्मच नमक ऐड कर दिए हैं। अब गैस का फ्लेम हाई में करके ये जो गोभी है इसे मैंने पानी में ऐड कर दिए हैं। तो जब तक ये हो रहा है तब तक आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे हम बनाएंगे बैटर। तो इसके लिए एक बोल ले लिए हैं और बोल में हम सबसे पहले ऐड करेंगे चार चम्मच मैदा। मैदा ऐड करने के बाद साथ ही में चार चम्मच कॉर्नफ्लावर। जितना आप मैदा लेंगे उसी हिसाब से कॉर्नफ्लावर भी लेना है। तो मैं यहाँ पे चार चम्मच मैदा, चार चम्मच कॉर्नफ्लावर ली हूँ। साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिए हैं। साथ में आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दिए हैं। अब इसमें बैटर रेडी करने के लिए पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से पानी को कम करके इसमें ऐड करें। उसके बाद इस तरह से एक थिक सा बैटर रेडी कर ले। तो इस तरह से कुछ मिनट मिक्स करने के बाद ही हमारा जो बैटर है वो रेडी हो गया है। तो चलिए इसे हम साइड में रख देते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा जो गोभी है बहुत ही अच्छी तरह से उबल गया है और ये हाफ बॉयल भी हो गया है। तो यहाँ पे गोभी को हम छान के निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से सारे गोभी को छान के हम लोग निकाल लिए हैं और वो जो पानी था वो ड्रेन आउट कर दिए। तो गोभी हमारा हाफ बॉयल हो गया है। अब ये जो बैटर हम लोग रेडी करके रखे थे ये भी बहुत ही स्मूथ सा एक बैटर रेडी हो गया है। अब ये जो गोभी हम लोग उबाल के रखे हैं वो इस बैटर में एक एक करके डिप कर लेंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो चलिए इसे अब फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दी थी। तो गर्म हो जाए तो इसमें हम एक एक करके सारे गोभी को इस बैटर में डिप करके इसमें हम छान लेंगे। गोभी हमारा पहले से ही बॉईल किया हुआ है तो इसीलिए गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम में रख के सारे गोभी को हम इस तरह से छान लेंगे।
तो गोभी को इस तरह से अगर आप छानेंगे तो घर पे ही KFC Style गोभी बन के रेडी हो जाएगा। यकीन मानिए बहुत ही क्रिस्पी होता है और खाने में भी और भी ज़्यादा टेस्टी होता है। चाय या सॉस के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी लगता है। तो चलिए गोभी हमारा बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। इसे गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है। आप एक बार घर पे इसे ज़रूर ट्राई करें। सो फ्रेंड, आशा करती हूँ आज का ये क्रिस्पी क्रिस्पी गोभी का पकोड़ा आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाए। तो फिर मिलता है एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you.